नमस्कार मैं 80 स्पाटर का आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में रही बात आज UPSI ASI की जो टाइपिंग चल लए है 18 तारिक को भी देखा गया कि बच्चों को कुछ समस्या हैं का सामना करना पड़ा 19 तारिक में क्या रहा कि क्या वही समस्या हैं आज भी सामना करना पड़ा है कि नई बच्चों को उसके बारे बेभी डिसकस करूंगा बाकी जो आपकी समस्या थी उस पर भरती बोर्ड ने क्या जबाब दिया है उस पर भी मैं आप लोगे को बताऊंगा तो सबसे पहले जितने लोग भी चैनल पर ने हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को जादे से जादे सेर करें, ताकि जिसके साथ भी ये समस्या है, उसको ये पदा चल पाए कि इसका समाधान क्या है, कैसे इसे हम लोग जो है निजात पा सकते हैं, तो सबसे बड़ और उनका एक्स्टा वर्ड नहीं डाला और उनकी highlighting जो हे पीछे चलती रही और वो अपना type करते रहें content जब type होके निकला तो आपका सही निकला और जो लोग extra word डाले थे उनका extra word के साथ निकला तो जो लोग extra word डाले थे, उनका एक error count होगा, बस और कुछ नहीं होगा, और जिन्होंने कुछ भी मतलब जिनका highlight पीछे चल ला था, उनका कोई issue नहीं है, तो highlight से मतलब नहीं है, चाहे आपका आगे जाए, चाहे पीछे जाए, lagging हो रही है, ये board ने भी माना है, और आज जो बच्चे जो हैं, board पहुंचे थे, तो उनका यही काना है, जब उन्होंने रस्मी मेम से पूरा application दिया, और एक गलती में बताऊंगा आप लोगों कि जो आप लोग करते हो हमेशा जब भी board पहुंचते हो, उसको हमेशा संग्यान में लिया कर रखिए, कि पहले त कि ऐसा नहीं हो कि हमने highlight के according टाइप नहीं किया, तो हमारे सब error में count हो जाए, तो रस्मी मेम ने आप लोग बच्चों से यही कहा, और हमें बच्चों ने message किया, मेरे पास message भी पड़ा हुआ है, वो वहीं पे थे और उनसे बात भी हो रही थी हमारी, तो बोल लेते, मैम न यही कहा है, कि आप लोग जो है, जो भी आपका type किये हो, अगर passes के according आपने पूरा type किया, hard copy में आपको दिख रहा है, तो वहीं मानने होगा, आपका highlight जो है पीछे चले या आगे चले उससे मतलब नहीं है, वो सिर्फ आपको एक सहूलियत के लिए दिया गया था, कि आपक writing वाला दिया गया था, और इसी वज़े से कुछ software के issue के वज़े से वो lag कर रहा है, बस और कोई उसमें दिक्कत नहीं है, आप जो लोग भी इस lagging के वज़े से परसान थे, वो एकदम निश्चिंत हो जाओ, उनकी typing चेकोगी, और qualify भी होंगे वो, ठीके, अगर आपने पू system, shut down हो जाना, ठीक है, shut down होता है, तो आपका time kill होता है, और जब time kill होता है, तो exam में इतना pressure होता है, कि फिर आप चीज़ों content पे type ही नहीं कर पाते हो, उपर से lagging अलग से चल रही है, तो भाई समस्या, कुछ पता चले, कुछ बच्चों के साथ keyboard short कर रहा है, मतलब कोई, ए दिक्कत आ रही है, keyboard से कोई दिक्कत है, बार-बार CPU जो है, उस software को CPU उतना heavy नहीं है, और जब online आपका remote से वो चल ला है, तो उसमें कई बार shut down हो जाए, तो आपका time kill होगा, आप system on होगा, क्योंकि वो time बोलना है, बच्चे कि हमें वो time बीत जा रहा है, जितना समय लग र हो रहा है, तो भाई जाइज सी बात है, कि मानसिक pressure बढ़ेगा, और कहीं न कहीं समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, जब ऐसी समस्या है, कई बच्चों ने किया, कई ने बोला message करके, सर इसके वज़ा से मेरी कई line चूड गए, अगर line चूड गए, तो बहुत दिक्कत हो ऐसी जो समस्याओं है, चाहे कोई भी समस्याओं आपके सामने आई है, चाहे वो keyboard से लेकर, चाहे shutdown से लेकर, और भी कोई issues हैं आपके सामने, किसी में inter दबाने, मतलब inter तो काम कर नहीं रहा, लेकिन उसका paragraph बोला था कि मेरा space के बाद paragraph उसमें सू कर रहा था, जो आपका मिल प्रिंट आउट मिलता है, तो ऐसी कोई समस्याओं आपको सामना करना पड़ा है, तो आप भरती बोड को एक बार सुचित करो, उस center के बारे में, और सुचित ऐसे मत करो, तुम लोग क्या है, मैंने अज जो फोन किया बच्चों पे, एक girls candidate से मेरी बात हो रही थी, मैंने कह कि ऐसे आप लोग individual individual आप अपना अपना ग्यापन दियो, अपनी इपनी सिकायत दियो, ठीक है दियो, लेकिन आपको यह करना चाहिए था, कि जिसके पास, जो भी एक समस्या से जूज रहे हैं, चाय किसी भी समस्या से आप जूज रहे हो, आप सिधे एक format बनाओ, ग्यापन का, उस पे पूरा लिखने के बाद बताओ कि हम लोग ASI tapping candidate हैं, और हमें इन समस्याओं का, एक तरफ समस्या लिख दो कि यह समस्याओं का हमें सामना करना पड़ रहा है, इन इन institute में ऐसा हुआ है, उसके बाद से आप एक ही पे ही आप कम से कम 50-100 लोगो student का हस्ताक्षर करा लो, तो वो थोड़ा आपका क्या होता है, वेटेज देता है, जब आपका वो 100 candidate के हस्ताक्षर, row number, नाम होते हैं, और वो आपके जब बोड पे जाता है, तो वो आपका कही न कही उसका वेटेज जादे होता है, इस बात को हमेशा ध्यान रखेगा, जो भी बोड जा रहे ह इसी में एक बच्चे से मेरी बात हुई, उस बच्चे ने बोला सर एक वीडियो बना दीजिएगा, ताकि ये जो हो कि हमारा, हाँ, मैं बता दे रहा हूं कि उसने क्या कहा है, एक बार आप लोगों को, अभी message में देख रहा हूं, उन्होंने बोला है कि अभी हमने individual individual तो द रठा हो जाओ, इस वीडियो के description में में उस group का link में लगा दूँगा, आप जुड़ जाईएगा, तो आप पूछ लीजिएगा कि कौन कौन कल जा रहा है, और जाने पर क्या है कि आपकी जो भी सिकायत है, पहले तो एक साथ आप पूरी सिकायत को लिखके, और जिस जिस center स से आपकी सिकायत है, तो उसका नाम लिखके, प्लस आप 50-60 बच्चों का नाम, roll number और sign करा लो, वो ग्यापन अलग दे दो, बाकी आप अपना individual दे के आए हो, ठीक है, वो बढ़ियां है, लेकिन कल एक बच्चे ने बोला, एकसल की कल हम लोग, कई लोग जाएंगे, और इस समस्या पर, जो उनको खास कर, कीबोर्ड से रिलेटेड, सिप्यू सट डाउन से रिलेटेड, और इसके वजह से उनकी टाइपिंग में, जो है, टाइपिंग बाधित हुई है, वो सोच नहीं रहे थे, और लास्ट मुमेंट में, उनकी क्या गलती है, बार-बार सिस्टम समस्या हैं, यह बोर्ड ने भी माना है, कि हाँ समस्याएं चल लहीं है, तो उनको आप समस्याओं से वाफित कराईए, और जादे से जादे संख्यावल बोर्ड पहुंचिए, तभी आपके जो समस्या है, चाहे वो कीबोर्ड से रिलेटेड हो, चाहे सिप्यू सट डाउन स हो चाहे कोई भी हाइलाइट वाली समस्या उतनी समस्या नहीं है या आपने कोई extra word डाल दिया वो कोई ऐसी समस्या नहीं है वो आपकी एक error count होगी बस लेकिन जो समस्या real में है कि सट डाउन हो जाना हैंग करना system को आगे नहीं बढ़ना हम type कर रहे हों वो आगे बढ़ी नहीं रहा है और कभी जब हो रहा है पूरा-पूरा line ही type हो जाए चुट भी type हो आई ऐसे बोलने बच्चे हैं कि हम type कुछ और कर। टाइप कुछ और हो रहा है तो यह जो समस्या है यह आप सेंटर वाई समस्या बताईए और ग्रुप में जाईए भाई मैं फिर से भी बोल ला हूँ कि यह लडाई आपकी है आप लोग एकठा होकर और आप ही स्टूडेंट हो आप लोग एक साथ अपने का साथ नहीं दोगे और इससे इनका भविस्स खत्रे में है तो कृपया करके इससे संग्यान में लीजिए और इन संटरों पर जो भी हो इसको एक बार दिखवाईए और हो सके तो जिनका बहुत जादे बिगड़ गया है तो कोशिस करिए कि आपको नया एक्जाम डेट मिले मैं तो यही चाहू जिनका बिगड़ गया है जिनको यह प्रॉबलम होई सब के लिए नहीं कि हो सकता है कि आप फिर से एक्जाम की डिमांड करो जिनका खराब हुआ है वास्तों में ही क्योंकि आगर आपका नहीं टाइप हुआ तो आपका जो प्रिंटिंग वाला मेटर है वो आपको वहाँ पर दिखाई देगा ठीक है तो और भी कोई समस्या है भाई आप लोगों तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो आपका मैं मैं यहां पर सिफ एक इंटिमेडियेटर हूं कि आपकी बातों को उन बात बच्चों तो पहुंचाता हूं जो नहीं जान पाते हैं कि उनको समस्या जानिये कि ऐसा क्यों हो रहा है और ऐसा ही होता रहा है तो कब तक आप अपने आपको कोशते रहोगे तो एक बार सभी लोग एक जुठ हो कर जाईए यह बात जरूर डाल दीजिए रिजल्ट आने से पहले अपना अपना कंप्लेन इसलिए मैंने बोला आप अपनी समस्या बोर्ड को जरूर बताईए वहां से आपको कोई मार के भागाएगा नहीं जो है जबाब दिया जा रहा है हां कोई चीज लिखित आपको नहीं दी जा रही है उसके लिए घवराईए मत मैंने यह कहा था कि आप निश्चिंत रही है हाइलाइट और उसकी कोई दिक्कत नही ठीक है उस चीज को लेकर लेकिन अभी कोसिस करिए कि आप अपने अपनी समस्या बोर्ड तक रखिए जरूर रखिए ठीक है जिसको भी हाइलाइट और उससे रिलेटेड अलग कोई प्रॉब्लम है जो सिस्टम आपका हैं करना सट डाउन होना की बोर्ड का रिलेटेड इस इस सब चीजों की समस्या जो हैं बोर्ड के सामने जरूर बताईए उस इंसिटूट से रिलेटेड चलिए अगर कोई दिक्कत और समस्या आपको सामना करना पड़ रहा है तो आप वीडियो के कमेंड में जरूर डालिएगा और ग्रुप जरूर जो आन कर लिजे जहां बच झाल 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